नवसकार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Learn and Grow में आज हम डिसकस करेंगे स्टील रूल और उसके कुछ टाइपस के बारे में उसके मैटीरियल के बारे में और ये किन किन साइज में पाए जाते हैं उनके बारे में इसको देखेंगे तो स्टील रूल जैसा कि इसको नाम दिया गया है ये स्टील का बना होता है ये हमारा स्टेनलेस स्टील का बना हो सकता है स्प्रिंग स्टील का ये बना हो सकता है या फिर हाई कार्बन स्टील का ये बना होता है तो कोई भी material आप इसके अंदर choose कर सकते हैं according to requirement लेकिन बना ये steel का होता है और इसके through हम direct measurement करते हैं किसी चीज को मापना हो जैसे workshop में हम किसी चीज को मापना हो तो इसके through हम direct measurement कर सकते हैं उसके उपर marking की होती है वो देखें किस किस तरह की marking होती है और उसके कुछ types होते हैं ज देखिए एक standard steel rule है जो हर एक जो आप workshop है उसके अंदर ये पाया जाता है तो इसके अंदर क्या होता है एक लंबी strip होती है steel की जो आप कोई भी यूज कर सकते हैं मेली ये हमारी stainless steel की use होती है या spring steel की use होती है कई जंगा high carbon steel की भी इसको use किया जाता है तो इसके अंदर एक strip है steel की और उसके उपर marking होती है दोनों side एक तरफ होती है सेंटीमीटर के अंदर marking सेंटीमीटर के अंदर marking और दूसरी तरफ होती है इंच के अंदर marking तो एक तरफ सेंटीमीटर के अंदर होती है marking और एक तरफ होती है इंच के अंदर marking जो सेंटीमीटर है वो किस तरह से divide हो और जो एक mm है वो भी हमारा छोटी छोटी लाइनों से divide होता है छोटी छोटी लाइनों से इनके बीच में भी छोटी छोटी लाइने होती है जो की half mm तक हम reading ले सकते हैं तो जो small reading ले सकते हैं वो half mm तक ले सकते हैं आधा mm तक हम reading ले सकते हैं जो centimeter वाली side है उस तरफ से और इ में डिवाइड था और जो एक mm था वो आधे आधे mm में डिवाइड था तो आधा mm हम कम से कम रीडिंग ले सकते हैं किसी भी चीज को कम से कम आप जो ले सकते हैं आधा mm होता है इसको हम लिश्ट काउंट भी बोलते हैं इसका कि मीनिमम जितनी हम रीडिंग ले सकते हैं तो mm क के अंदर क्या है जो एक इंच होता है यह हमारा according to requirement distribute होता है यह एक बटा दो में भाग में भी divide हो सकता है एक बटा चार में भी divide हो सकता है एक बटा आठ में भी divide हो सकता है एक बटा सोला में भी divide हो सकता है एक बटा तो अलग अलग जो according to requirement है एक इंच अलग अलग भागों में divide होता है, तो जो minimum reading है जो हम ले सकते हैं, इंच वाली साइड से एक बटा 64 तक ले सकते हैं, जो एक बटा 64 इंच है, तो एक इंच का 64 भाग तक हम map सकते हैं, तो इस तरफ इंच की reading होती है, जो minimum reading हम एक बटा 64 सकते हैं तो स्टेंडर स्टील रूल लगबग जो है हमारा छे इंच से बारा इंच तक पाया जाता है जो हमारा लगबग यूज होता है या फिर अगर हम सेंटिमीटर में बात करें तो पंदरा सेंटिमीटर से 30 cm तक पाए जाता है तो कोई भी आप ले सकते हैं 6-12 इंच या फिर 15 cm से 30 cm यो किसी भी आप इसका यूज कर सकते हैं लेकिन लगबग जो है 6-12 इंच के पाए जाते हैं 15 cm से 30 cm पाए जाते हैं लेकिन जो इनकी लंबाई है वो काफी हो सकती है ये 6 इंच से लेके 48 इंच तक के हो सकते हैं या अगर cm में बात करें तो 15 cm से लेके 120 cm तक हो सकते हैं तो काफी लंबाई होती है according to requirement यूज कर सकते हैं लेकिन जो ज़्यादतर यूज होते हैं वो 6-12 इंच का यूज होता है या फिर 15 cm या 30 cm का यूज होता है जो लगबग वैक्षोक्स में यूज होता है तो यह है standard steel rule जो इसके उपर marking होती है इसी तरह से हर एक जो rule होता है इसी तरह की लगबग उस पर marking होती है according to requirement हम यूज करते हैं लेकिन इनके type अलग-अलग हो जाते हैं तो type क्या अलग-अलग हो जाते हैं देखे जैसे कि यह है दूसरा narrow steel rule तो narrow steel rule क्या है देखे जैसे इसके चोडाई काफी थी लेकिन इसके अंदर इसको नाम दिया गया है narrow steel rule narrow मतलब जो इसकी चोडाई है यह लगबग 0.5 mm तक होती है 0.5 mm तक तो चोडाई इसकी कम हो जाती है तो इसकी मारकिंग वही रहती है लगबग तो चोडाई कम होने से क्या है हम इसका यूज कर सकते हैं जहां पे हम इसकी चोडाई जादा होने के कारण इसका यूज नहीं कर पा रहे थे तो narrow steel rule का हम वहाँ पे यूज़ कर सकते हैं जैसे कोई बंद नाली है, कम जिसका डाया है वहाँ पे measurement कर सकते हैं या जहाँ पे हमें जंगा प्रयाप्त नहीं है ज्यादा चुड़ाई वाला scale हम यूज़ नहीं कर सकते वहाँ पे इसका यूज़ कर सकते हैं तो narrow steel rule भी हम लगबग ये हमारे 15 cm से 15 cm का यूज़ करते हैं या लगबग 12 इंच का यूज़ करते हैं क्योंकि इसकी लंबाई हमें ज्यादा चाहिए होती है इसके अंदर तो हम 6 इंच का भी यूज़ कर सकते हैं या 15 cm का भी यूज़ कर सकते हैं लेकिन इसके अंदर क्या है हम थोड़ा लम्भाइस की जाधा रखते हैं 12 इंच का भी यूज कर सकते हैं और से बड़ा भी यूज कर सकते हैं सेंटीमेटर मेंगे बात करें तो यह लम्भाइस की जाध होती है चुडाई कम होती है तो इसलिए इसको Narrow Steel Rule बोला गया है इसी तरह से अगर अलग टाइप पे आए हम तो हता है हुक स्टील रूल हुक स्टील रूल क्या होता है इसके अंदर एक हुक लगी होती है यह देखिए इसके अंदर एक हुक लगी होती है इसलिए इसको हुक स्टील रूल बोला गया है इस hook कलूज कहां पर किया जाता है मालने जीए यह hook आपको कहीं पर अटकानी है जैसे मालने जीए यह चीज है कोई key way है देखे यहां पर जैसे cut लगा हुआ है तो यहां पर आपको अटकानी है तो यहां पर यह अटक जाती है यहां पर तो आप easily reading ले सकते हैं इस hook को आप यहां पर अटका देंगे और इसकी पूरे scale पूरी reading ले लेगा तो यह hook इन चीजों के लिए काम आती है जहां पर कोई cut लगा है वहां पर आप इसको अटका सकते हैं तो easily इसको measure कर सकते हैं अगर आपको लंबाई में ज्यादा लंबाई लेनी है आप इसको नहीं पकड़ सकते तो hook अटका के आप इसकी आसानी से reading ले सकते हैं तो इसलिए इसको hook steel rule बोला गया है इसी तरह से है flexible steel rule जो flexible steel rule है हमारा यह हमारा लगबख spring steel steel से बना होता है तो इसके अंदर क्या है flexibility होती है जादा तो मालीजी कोई इस तरह का part है इस तरह का कोई banded part है अगर आपको इसकी map लेना है इसका map लेना है पूरा तो आपको क्या चाहिए एक तरह का flexible steel rule चाहिए तो इस तरह के parts के लिए यह flexible steel rule यूज किया जाता है तो flexibility इसके अंदर होती है इसलिए इसको flexible steel rule नाम दे दिया गया है कि flexible जो हम इसको करके असानी से इस तरह के map ले सकते हैं उसके बाद आता है हमारा shrink steel rule shrink steel rule जैसा कि इसको नाम दिया गया है shrink steel rule इसके अंदर क्या होता है जो हमारे standard की measurement होती है माले यह हमारा एक जो centimeter है इसके अंदर जो measurement होती है वो थोड़े बड़े होते हैं जो हमारे यह निशान लगे होते हैं थोड़े बड़े होते हैं देखे एक यहां तक है लेकिन इसमे एक थोड़ा बड़ा है ऐसा क्यों होता है इसकी अंदर ये जो बड़ा लिया जाता है इसलिए लिया जाते है इसकी मार्किंग क्योंकि ये पैटरन बनाने वालों के काम आता है पैटरन क्या होता है पैटरन हमारा यूज होता है कास्टिंग के अंदर कास्टिंग प्रोसेस क् foundry में की जाती है एक हमें इस तरह का mold बनाना होता है जैसा भी हमें product बनाना है इसके अंदर गरम गरम धातू को डाल दिया जाता है पिंग लाकर फिर उसको ठंडा कर लिया जाता है जैसे ही ये ठंडा होती है कोई भी धातू है जब वो ठंडा होती है तो वो security है तो ये security के कारण छोटी हो जाती है मालनी जी आपको 10 mm का इस तरह का block चाहिए था 10 10 10 10 10 10 10 10 mm का block चाहिए था लेकिन जब आपने एक pattern बना लिया मालनी जी 10 10 10 का ही बना लिया standard के हिसाब से लेकिन जब आपने इसके अंदर गरम धातू डाली और वो सुकडी तो ये कम का बना दस का नहीं बना 9.98 का बना चारो तरफ से या 9.99 का बना लेकिन accurate नहीं बन पाया क्यों क्योंकि उसके अंदर shrinkage हो गई वो सिकुड गया जब वो ठंडा हुआ तो इसी चीज़ को compensate करने के लिए इसी चीज़ की सथी पूर्ती करने के लिए ये जो marking है ये थोड़ी बड़ी ली जाती है according to material ये material के नुसार ली जाती है जैसे कि माली ये cast iron है उसके लिए अलग marking का यूज किया जाता है अगर हमारा aluminium है अगर हमारा brass है तो अलग-अलग material के लिए अलग-अलग ये shrinkage होती है तो इस हसाब से pattern को बनाया जाता है तो अगर pattern हम पहले से ही बड़ा बनाएंगे माली जिए जितना भी ये shrink हुआ उतना पहले ही हम pattern बड़ा बनाते तो ये cavity भी बड़ी बनती जिसके अंदर हमें जो hot metal है जो hot हमने पिंगला कर डाला है वो भी हमारा थोड़ा बड़ा बनता और जब वो secure था तो accurate size में आ जाता जब वो थंड़ा होता तो इसलिए ये बड़े ये marking होती है थोड़ी बड़ी होती है ये allowance दी होती है एक तरह की ताकि जब ये धातू secure तो ये अपने actual size में आ जाए और हमें accurate product मिले तो इसका use करते हैं pattern maker कि जो pattern बनाने वाले होते हैं कि हमें किस चीज का pattern बनाना है जो किसी धातू का जो हम use कर रहे हैं तो according to उसके हम pattern बनाते हैं उस pattern से इस तरह की cavity बनाई जाती है इस cavity के अंदर फिर hot metal को डाला जाता है फि इसलिए इसको shrink steel rule बोला गया है क्योंकि इसके अंदर हम पहले ही marking थोड़ी बड़ी रखते हैं यह according to requirement अलग-अलग होती है अलग-अलग allowance दी होती है हर एक rule के अंदर तो यह भी एक अच्छा steel rule है shrink rule जो steel rule है आगे आता है की sheet steel rule क्या है एक तरह एंगल की तरह होता है जैसे rule लगा है और दूसरी तरह यह इसकी एक sport सी लगी है जिसको हम angle बोल रहे है कि एक angle की तरह है जो iron का angle होता है लोहे का angle होता है उस तरह होता है इसको चैना माल लेजीए कोई sharp है इस तरह की इसके उपर आपको कोई की काटनी है, यहां पर कोई की काटनी है, सलोट बनाना है या की काटनी है, तो इसको असानी से इस तरफ से स्पोर्ट देके ऊपर से असानी से मार्किंग की जाती है, या कहीं पर समानतर रेखाएं खीचनी हो, यह असानी से यह स्पोर्ट जब हम लग गा देते हैं। तो इसी लिए कीऍट नाम दिया गया है कि जो हमारा शाफ्ट के ओपर की लगती है। तो उनकी मारकिंग असानी से हम कर लेते हैं। उसके बाद आती है स्टील टेप। आ अपने लगबग देखी होगी। यह स्टील टेप लगबग हमारी 6 Prince तक की होती है या हम बात करें कि दो मीटर तक की होती है तो according requirement इसका भी यूज किया जाता है काफी लंबी लंबी स्टील टेप होती है ये भी स्टील का मैठीरियल की बनी होती है और ये काफी फ्लेक्सिबल होती है जो हमारी इस तरह की चीज़े हैं जिनका हम माप इन रूल से नहीं ले पाते या लंबी चीज़े हैं काफी जादा या काफी जादा उबडखाबड चीज़े है तो वहां तरह से जो steel rule है और उसके types हैं इस तरह से अलग-अलग जगा पर अलग-अलग तरह से काम आते हैं लेकिन जो इनकी requirement है वो हर जगा होती है जैसे standard state rule है यह हर जगा लगबग हर एक workshop में आपको मिलेगा ही मिलेगा तो इसके बिना क्या है उनका काम चलता ही नहीं है तो steel rule एक बहुत ही अच्छा equipment है या हम कहें कि measuring instrument है जो directly हमें reading देता है किसी बीचीज की तो यह थे उसके अलग-अलग तरह के type और उनके use तो thank you video देखने के लिए और ज्यादा updated videos के लिए आप हमारे चैनल learn and grow पे हमें subscribe कर सकते हैं thank you